कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के संदिग्धों की जांच अब देश के दूसरे 10 राज्यों तक पहुंच गई है। पिछले 24 घंटे में खतरे की आशंका कई गुना बढ़ गई है। तेलंगाना में रिस्क वाले देशों से लौटे 12 नए ऐसे नए यात्री मिले हैं जो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इनकी जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जा रही है। इसके अलावा बड़ी संख्या में लोगों की जीनोम सीक्वेंसिंग रिपोर्ट का इंतजार भी किया जा रहा है। सबसे बड़ा खतरा वो लोग हैं जो विदेश से लौटने के बाद लापता हो गए हैं, उनसे संपर्क नहीं हो पा रहा है। राहत की बात यह है कि देश में अभी तक ओमिक्रॉन के दो ही कंफर्म मरीज मिले हैं, लेकिन 10 राज्यों में करीब 90 संदिग्ध हैं। इनके अलावा विदेश से आए 225 यात्री प्रशासन के संपर्क में नहीं हैं, वो बड़ा खतरा साबित हो सकते हैं। उनकी तलाश भी लगातार की जा रही है। ओमिक्रॉन के संदिग्धों का खतरा जिन राज्यों में है उन राज्यों के नाम भी आपको बता देते हैं। कर्नाटक, तेलंगाना, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान, गुजरात, दिल्ली, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश, ये वो राज्य हैं जहां ओमिक्रॉन के संदिग्ध हैं। कर्नाटक की बात की जाए तो कर्नाटक में दक्षिण अफ्रीका से आए 10 यात्री लापता बताए जा रहे हैं और कई लोगों की जीनोम सीक्वेंसिंग रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। तेलंगाना में 12 यात्री कोविड कोविड पॉजिटिव मिले हैं। ये रिस्क वाले देश से लौटे यात्री हैं। इनसे पहले भी विदेश से आए 13 यात्री कोविड पॉजिटिव पाए गए थे। यानी कि तेलंगाना में कुल संख्या की बात करें तो 25 लोग पॉजिटिव हैं जिनकी जीनोम सीक्वेंसिंग रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। वहीं तेलंगाना से आगे बढ़ आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहां विदेश से आए 60 लोगों से संपर्क नहीं हो पा रहा है। इनमें से दो अफ्रीकी देशों से लौटे तीन लोग भी शामिल हैं। महाराष्ट्र में विदेश से आए नौ यात्री कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। इनकी भी जीनोम सीक्वेंसिंग रिपोर्ट का इंतजार हो रहा है। वहीं गुजरात में भी विदेश से लौटा एक यात्री कोविड पॉजिटिव पाया गया है। तो गुजरात से जो यात्री लौटा है और कोविड पॉजिटिव पाया गया है वो दक्षिण अफ्रीका से जामनगर आया था। उसके 10 प्राइमरी कॉन्टैक्ट्स और 102 सेकेंडरी कॉन्टैक्ट्स ट्रेस किए जा चुके हैं। राजस्थान में दक्षिण अफ्रीका से आए 9 यात्री कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। ये एक शादी में शामिल होने आए थे। उनके संपर्क में आने वालों की भी ट्रेसिंग जारी है। दिल्ली की बात की जाए तो यहां पर भी रिस्क वाले देशों से लौटे 12 यात्री कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। छत्तीसगढ़ में विदेश से जो लौटे यात्री हैं उनकी अगर बात की जाए तो छिहत्तर तो रायपुर में लापता बताए जा रहे हैं जो लौटे हैं और 19 लोग इनमें से लापता हैं। उत्तर प्रदेश में विदेश से लखनऊ लौटे 125 यात्रियों से संपर्क नहीं हो पा रहा है। तमिलनाडु की बात की जाए तो यहां पर भी सिंगापुर से लौटे यात्री कोविड पॉजिटिव पाया गया है। उसकी जीनोम सीक्वेंसिंग रिपोर्ट का अब इंतजार किया जा रहा है।
सरकार की तरफ से स्वास्थ्य मंत्री ने कल संसद में ओमिक्रॉन को लेकर कुछ आंकड़े बताए थे। केंद्र सरकार के मुताबिक रिस्क वाले देशों से अट्ठावन फ्लाइट्स आई हैं। उन फ्लाइट से आने वाले 16,000 यात्रियों का आरटीपीसीआर टेस्ट किया गया है। उनमें से कई कोविड पॉजिटिव सामने आए हैं। जीनोम सीक्वेंसिंग रिपोर्ट के बाद ही पता चल पाएगा कि क्या ये सारे लोग नए वेरिएंट से इन्फेक्टेड हैं या नहीं। ओमिक्रॉन का खतरा दुनिया के 35 देशों तक पहुंच चुका है और ये संख्या बढ़कर सैंतीस हो गई है। इनमें से 11 को भारत सरकार ने रिस्क वाली कैटेगरी में रखा है। ये देश हैं यूनाइटेड किंगडम, दक्षिण अफ्रीका, ब्राजील, बोत्सवाना, चीन, Zimbabwe, Mauritius, New Zealand, Hong Kong, Singapore और इजराइल। तो रिस्क वाली कैटेगरी के ये वो 11 देश हैं जिनको भारत ने रखा है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।